बिहार में चोरी का गजब मामला सुरंग बनाई और एक एकर पुर्जे ले जाकर पूरा रेल इंजन चुरा लिया बिहार में चोरी का गजब मामला सामने आया है रेलवे के याड से एक पूरे डीजल इंजन को चोरों ने पुर्जा पुर्जा खोल कर चोरी कर ली बताया जाना है कि इन चोरों ने याड में एक सुरंग बना कर इंजन की पूर्जे चुराने शुरू किये और धीरे धीरे पूरा इंजन ही चोरी कर लिया इंजन को यहां मरमत के लिए लाया गया था दरसल मुदफरपुर के सदर्थानाशेतर के प्रभात नगरस्थित एक सप्ता पहले आरपीएफ ने एक बरतन दुकान और उसके गोदाम में चापेमारी की चापेमारी को पहुची आरपीएफ की टीम गोदाम में रेल पहिया देखकर चौक गई इस दोरान मनोहर शाह के दो मंजिला मकान से रेल का चक्का समेथ भारी मात्रा में रेल वे से चुराया गया समान बरामत किया गया है चापेमारी के भनक लगते ही आरोपी फरार बदादे की मनोहर बरतन के ववसाय के अलावा कबार का धंदा भी अपने घर से ही करता है इस मामले में गंभीरता दिखाते हुए आर्पी अफ ने उसके घर समेथ अनठीकानों की तलाशी ली वहीं आरोपीत मनोहर शाह पेमारी के भनक लगते ही फरार हो गया लेकिन उसकी मैनेजर और केयर टेकर को आर्पी अपने हिरासत में ले लिया आपको बता दे की बराउने के पास गरहारा रेलवे यार्ड में खड़ा इंजन लगाया जाता है जहां से चोरों का एक गिरो रेल इंजन में लगी तामे का वायर और अलुमीनियम के पार्ट्स को चोरी कर जिले के विविन स्क्रैप कारोबारी के हाथों बेश दिया करता था इसका खुलासा होने पर रेल पुलिस ने चोरी की एफायार दर्ज कर जाच शुरू कर दी है फिलाल मुजफरपुर के प्रभात नगर कॉलोनी में मनोहर लाल शाह के स्क्रैप गोदाम पर छापे मारी की गई और वहां से चोरी हुई 13 बोरा रेल वी इंजन पार्ट्स बरामत किये गए बरौनी से चोरी होने की बात बताया ज़ार है कि ये बरौनी से चोरी किया गया समान है जोसे मनोहर ने किसी से खरीदा था फिलाल बरौनी के गरहारा रेल वी यार्ट से चोरी हुए 16 रेल एंजन के सभी पार्ट्स पुर्जेख अपाने वाले मनोहर शाह फरार है मुझाफर पुर से संतोष्तिवारी की रेपोर्ट हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद